17 October 2020 से बनने वाले हरियाणा के करंट अफेयर इस वीडियो में मैं आपके साथ साझा करूंगा। उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे। स्टार आईक्यू यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। स्टार आईक्यू पीडीएफ के नाम से टेलीग्राम चैनल है, इसे पीडीएफ फाइल के लिए ज्वाइन कर लीजिएगा। कल आपसे सवाल पूछा था प्यारे बच्चों, उसका सही जवाब क्या होगा? दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे कनेक्ट होगा नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट आईजीआईए से। इस एक्सप्रेसवे से हरियाणा के किस शहर को लाभ होने वाला है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था बल्लभगढ़। बी ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक रहेगा। और बल्लभगढ़ को जो है 24 किलोमीटर का एरिया जो है, या यूं कहिएगा 24 किलोमीटर के एरिया को बेनिफिट होने वाला है इस एक्सप्रेसवे से। आगे बढ़ते हैं और आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में नारनौंद हलके से इनेलो के किस पूर्व विधायक का इकसठ वर्ष की उम्र में हृदय गति रुकने के कारण निधन हो गया है? तो इनका नाम है प्यारे बच्चों सरोज मोर। ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रही है। ये इनेलो की पूर्व विधायक रह चुकी हैं और अभी इकसठ वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है। वैसे ये मेदांता हॉस्पिटल जो कि गुरुग्राम में स्थित है, वहां पे कई दिनों से एडमिट थी संक्रमण की वजह से, लेकिन कुछ दिन पहले ठीक भी हो गई थी। फरीदाबाद में एक इनका घर है तो वहां रह रही थी। और अभी रिसेंटली शुक्रवार को यानी कि कल ही के दिन में जो है दोपहर में इनका जो हृदय गति रुकने से इनका देहांत हो गया। ये जानकारी दी किसने है? इनेलो के नेता राज सिंह मोर ने। दूसरी बात, 2009 के अंदर जो है ये इनेलो की तरफ से जो है ये विधायक बनी थी। और दूसरी बात, इनेलो की राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य भी रह चुकी थी ये। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा कि किस जजपा विधायक ने हाल ही में मिले चेयरमैन पद को अस्वीकार कर दिया है? आपको याद होगा कल का ही शायद पहला क्वेश्चन आपको मैंने पढ़ाया था कि रिसेंटली बड़ौदा उपचुनाव होने से पहले ही भाजपा और जजपा इन दोनों की गठबंधन सरकार के अंदर जो है कुछ चेहरों को चेयरमैन का पद दिया गया है ताकि वो थोड़े राजी हो जाएं और ये इलेक्शन जल्दी से जीत जाएं या वो भी अपना दमखम लगाए इस इलेक्शन के अंदर। तो जजपा के एक चेयरमैन बनाए गए जिनका नाम है जोगीराम सिहाग। इन्होंने जो है इस चेयरमैन के पद को ठुकरा दिया, अस्वीकार कर दिया। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। सर इन्हें किस पद का चेयरमैन बनाया गया था? इन्हें हरियाणा आवास बोर्ड का जो है वो चेयरमैन पद के लिए जो है वो सिफारिश की गई थी या दिया गया था, लेकिन इन्होंने जो है इसे ठुकरा दिया। अब ये कहाँ के विधायक है सर? ये है बरवाला से, हिसार में ये रहते हैं। अब क्या कारण रहा है? देखिए इन्होंने इन्होंने जो कारण बताया है अभी हाल ही में, ये कहा है कि जो रिसेंटली तीन कृषि विधेयक केंद्र सरकार ने पारित किए हैं उनके ये विरोध में है और वो तीनों कृषि कानून जो हैं वो किसी तरीके से किसानों के हित में नहीं है। इसी वजह से मैं जो है सरकार के साथ में नहीं चल रहा हूं और सरकार के द्वारा दिया गया पद जो है, पद का प्रस्ताव मैं ठुकरा रहा हूं। ये तो बात है इनकी जुबानी, लेकिन ग्राउंड लेवल पे बात ये कह रही है, सियासी दल ये कहता है कि इनको मंशा ये थी कि इनको मिलेगा कोई मंत्री पद, लेकिन इनको बुला दिया देके छोटा सा चेयरमैन का पद। तो ये सियासी बात है। हाँ, इस वजह से एक जरूर होगी बात जरूर हुई है कि जो दुष्यंत चौटाला है उनकी काफी मुश्किलें बढ़ गई है, क्योंकि एक तो इन्होंने अब ये कदम उठाया, इससे पहले नारनौंद के विधायक रामकुमार गौतम ने भी दुष्यंत के साथ में थोड़ी बहुत बगावत वाली बातें की थी। एक टोहाना के विधायक है देवेंद्र बबली, उन्होंने भी कई सारे विवाद भरी टिप्पणियां की थी। तो ये सोचा जा रहा है कि जिस टाइम ये उप मुख्यमंत्री बने थे तो लोगों ने कहा था कि आज तक हरियाणा में उप मुख्यमंत्री टिके नहीं है, कहीं वो बात सच साबित ना हो जाए। खैर देखते हैं क्या होता है भविष्य में। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा में पहले सीरो सर्वे में आठ परसेंट लोगों में एंटीबॉडी मिली थी, अब एक बार फिर से सीरो सर्वे कब करवाया जाएगा? पहला सीरो सर्वे हुआ था हरियाणा में, उसमें आठ परसेंट एंटीबॉडी मिली। दूसरा सीरो सर्वे जो है अब हरियाणा के अंदर 19 और 20 अक्टूबर को करवाया जाएगा। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और दूसरे सीरो सर्वे के अंदर जो है ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों से 720 लोगों के सैंपल लिए जाएंगे रैंडमली। पहले में तो आठ परसेंट जो है एंटीबॉडी पाई ही गई थी। अच्छा, पहले सीरो सर्वे के दौरान जो है वो साढ़े आठ सौ लोगों के रैंडम सैंपल लिए गए थे, उसमें शहर से लगभग साढ़े तीन सौ लोग थे और गांव के लगभग पांच सौ लोग थे जिन्होंने इस सर्वे के अंदर हिस्सा लिया था। अब मन में सवाल ये आ रहा है कि सर ये सीरो सर्वे होता क्या है बेसिकली? दरअसल देखिएगा, सीरो सर्वे से यह पता लगाने में मदद मिलती है कि किस रेशो के अंदर आबादी कोरोना वायरस जो है उससे संक्रमित है, कितने एरिया के अंदर जो है वो कोरोना वायरस फैल चुका है। या इस सीरो सर्वे में किसी क्षेत्र में रहने वाले कई लोगों के सीरम की जांच होती है। ये ब्लड से लिया जाता है, हल्का सा जो है उंगली से हल्का सा खून लेके और पांच दस बीस मिनट के अंदर ही चेक कर लेते हैं। लोगों के शरीर के अंदर जो है कोरोना वायरस से लड़ने के लिए एंटीबॉडी मौजूद है या नहीं है, इसका भी पता चलता है। और साथ ही इसकी भी जानकारी मिलती है कि कौन व्यक्ति कब संक्रमित हुआ और कब ठीक हो गया। और हरियाणा में सीरो सर्वे के तहत क्या होता है, क्लस्टर बनाए जाते हैं जिसमें घर घर जाके जितने भी हेल्थ वर्कर्स होते हैं वो सैंपल लेते हैं और सेंट्रल सर्वर के तहत जो है इन हेल्थ वर्कर्स या इन टीमों के ऊपर पूरी निगरानी भी रखी जाती है कि कौन सी टीम कब गई थी, कहाँ गई थी, कब सैंपल लिए थे, क्या उनका रिजल्ट रहा है, ऐसा सब कुछ।
अब आपके मन में आ रहा होगा सर आप बार बार एंटीजन और एंटीबॉडी नाम ले रहे हो। वैसे तो मैंने अपने प्रीवियस लेक्चर में कई बार जिक्र किया इनका, लेकिन ब्रीफली अगर आपको मैं यहाँ जिक्र करूं तो एंटीजन वो होता है जब भी हमें कोई रोग होता है तो हमारे शरीर में एंटीजन एंटर करता है, कोई भी, जैसे जुकाम भी हुआ तो भी एंटीजन कोई ना कोई आएगा शरीर में, और शरीर क्या करता है उनके खिलाफ लड़ता है, उसको एंटीबॉडी कहते हैं, जिसे प्रतिरक्षा भी कहते हैं। जनरली विटामिन्स वगैरह से या इम्यूनिटी हमारी स्ट्रांग होती है, नॉर्मली बन जाती है, जिनके शरीर में नहीं बनती तो फिर हमें जो है इंजेक्शन या टेबलेट्स का सहारा तो फिर लेना ही पड़ता है। अच्छा, के अलावा एक बात और भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पे क्या कि सीरो सर्वे के लिए ही Covid nineteen sero survey mobile application का भी शुभारंभ किया गया है। ये शुभारंभ किसने किया? हमारे हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने किया। अनिल विज ने किस जिले में स्थापित नई कोविड नाइनटीन आणविक यानी कि मॉलिक्यूलर लैब का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उद्घाटन किया है? तो अभी हाल ही में हरियाणा के गृह मंत्री या हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री ने एक मॉलिक्यूलर लैब का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उद्घाटन किया है पानीपत के अंदर। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, इनका कहना यह है कि हरियाणा के अंदर अस्पताल और मेडिकल कॉलेज के अंदर ऐसी ऐसी कोविड नाइनटीन की लैब लगाई जाएगी जिससे जो है ज्यादा से ज्यादा टेस्ट बढ़ सके और टेस्ट के साथ साथ ऐसी भी बात हो कि कोविड नाइनटीन का प्रचार प्रसार हो कैसे रहा है। प्रचार तो खैर वैसे ही हो रहा है, लेकिन प्रसार कैसे हो रहा है हमारी बॉडी के अंदर और ये भविष्य में जो है वो किस तरीके से इसे रोका जा सकता है। और धीरे धीरे जो है ये हरियाणा के सभी जिलों में स्थापित की जाएगी। वैसे तो इसकी शुरुआत स्टार्टिंग में पंचकुला से ही कर दी गई थी, अगर आपको याद है तो मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस के अंदर पढ़ा चुका हूं, लेकिन रिसेंटली पानीपत में हुई है और इसके जस्ट बाद जो है यमुनानगर और भिवानी के अंदर भी जो है मॉलिक्यूलर लैब जो है उनकी स्थापना या उनका उद्घाटन जो है वो किया जाएगा। अच्छा, इसी के साथ इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही और क्या काम किया है, एक एन एच एम हरियाणा के नाम से एक मंथली मैगजीन जो है इसका भी अनावरण किया है। ये मंथली मैगजीन में क्या होगा, इसमें हरियाणा के द्वारा जितने भी स्वास्थ्य सेवाओं पर उठाए गए कदम क्या-क्या हैं, कौन-कौन से डिपार्टमेंट ने या हरियाणा गवर्नमेंट में क्या-क्या कदम उठाए, इसकी उपलब्धियों का प्रचार प्रसार करने के लिए इस मैगजीन को लॉन्च किया गया है। ये बेसिकली यूं समझ लो कि लोग, विभाग और गवर्नमेंट इन तीनों के बीच में जो है एक ब्रिज का काम करेगी, मतलब लोगों को पता लग सकेगा भी गवर्नमेंट ने ये काम किया, ये योजना लॉन्च की, ठीक है। और दूसरी बात ये भी है कि हरियाणा के अंदर फरीदाबाद, गुरुग्राम, पंचकुला, रोहतक और करनाल में प्लाज्मा बैंक ऑलरेडी चल रहे हैं। यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला प्लाज्मा बैंक रोहतक में खुला था, उद्घाटन हुआ था, और दूसरा हुआ था फरीदाबाद में। हालांकि घोषणा पहले फरीदाबाद की हुई थी और <clears throat> दूसरी घोषणा रोहतक की थी, लेकिन उद्घाटन पहला जो किया गया गृह मंत्री द्वारा वो आपका किया गया था रोहतक के अंदर।
ये बात आप याद रखिएगा। अब मन में सवाल आ रहा है सर ये मॉलिक्यूलर लैब क्या होती है? तो मॉलिक्यूलर लैब का मतलब ये होता है कि बेसिकली हमारे जीन, प्रोटीन्स, इन सभी के सैंपल्स के लिए, मैं आपको सीधे शब्दों में यूं कहूं कि हमारे शरीर के अंदर ये कोरोना वायरस हो जाने के बाद में कैसे एक सेल यानी कि कोशिका को इफेक्ट करता है, ये <clears throat> किस तरीके से जो है हमारी सेल एक्टिव होती है, डीएक्टिवेट होती है, या सेल का क्या एक्टिविटी होती है इसके दौरान, कैसे आरएनए डीएनए का क्या काम होता है, ये सारी चीजों की स्टडी की जाती है थ्रू दिस मॉलिक्यूलर लैब। तो ये बात आप याद रखिएगा। इसे ऑलरेडी ऐसा नहीं है कि इसे कोविड नाइनटीन में यूज किया जा रहा है, कैंसर वगैरह डिजीज में भी इसका यूज किया जा ही रहा है ऑलरेडी। तो इससे इसके बाद में अब इसे कोविड नाइनटीन में तो किया ही जा रहा है ताकि चेक किया जा सके कि सेल पे कैसे इफेक्ट डाल रहा है ये कोविड नाइनटीन का वायरस। हरियाणा कृषि उद्योग निगम के नवनियुक्त किस चेयरमैन ने कृषि उद्योग को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा में खुलेगी 2000 दुकानें ऐसी घोषणा की है? अभी रिसेंटली आपको पता ही है कि चेयरमैन बने ही हैं। मैंने आपको कल बताया था, अगर आपको याद हो, एक जो है वो आपके निर्विरोध चुने गए। <clears throat> हरियाणा कृषि उद्योग निगम के नवनियुक्त किस चेयरमैन ने कृषि उद्योग को बढ़ावा देने के लिए हरियाणा में खुलेंगी 2000 दुकानें ऐसी घोषणा की है? अगर आपको याद है कल का पहला क्वेश्चन जिसमें मैंने बताया था कि भाजपा और जजपा पार्टी ने मिलके कुछ विधायकों को जो है चेयरमैन का पद दिया है, क्योंकि बड़ौदा का बाय इलेक्शन आने वाला है और कुछ विधायकों को जो है वो मीठी गोली दे दी, राजी कर दिया। हालांकि जोगीराम सिहाग ने तो ये मीठी गोली नहीं ली, लेकिन कुछ ने तो ले ली और कुछ तो इतने राजी हुए कि इन्होंने तो हमें भी राजी करने की ठान ली। और इनका नाम है एक राकेश दौलताबाद। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, राकेश दौलताबाद देख ही रहे होंगे आप लोग कितने मुस्कुरा रहे हैं। इन्होंने क्या क्या कहा है? इन्होंने ये कहा है कि किसानों को पच्चीस हजार से लेके बीस लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा, वेयर हाउस की संख्या बढ़ाई जाएगी और के साथ में कृषि क्षेत्र में सहयोग दिया जाएगा किसानों को और किसानों से सुझाव भी लिया जाएगा एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर। इनका ये मानना है कि किसान और नेताओं के बीच में कम्युनिकेशन गैप रह जाता है, इसी वजह से किसान नेताओं को जो है वो गालियां देते हैं। तो मैं उस कम्युनिकेशन गैप को रिमूव करूंगा। ये हैं राकेश दौलताबाद और ये बादशाहपुर से जो हैं वो निर्दलीय विधायक हैं, ये बात आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन हमारा क्या होगा? हाल ही में हुए सर्वे के अनुसार पता लगा है कि इस गांव की रिश्तेदारी पांच राज्यों से है। क्या इंटरेस्टिंग सर्वे हुआ है भाई ये। तो ये पांच राज्यों से रिश्तेदारी वाला गांव है, हिसार जिले का अग्रोहा के अंदर पड़ने वाला गांव कुलेरी गांव। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। सर ये पांच राज्य कौन से हैं? झारखंड है, बिहार है, छत्तीसगढ़ है, यूपी है और असम है। इन पांच राज्यों से रिश्तेदारी है। सर रिश्तेदारी किस प्रकार वाली है? भाई रिश्तेदारी यही शादी ब्याह वाली ही है, ठीक है।
इस गांव के अंदर जो है ना तकरीबन 1800 परिवार रहते हैं और इस 1800 परिवार में से 100 परिवार ऐसे हैं, या यूं कहिएगा 100 बहुएं लाई हुई है इन पांच राज्यों से ही, ठीक है। और यहाँ ला के जो है हरियाणा की ही वेशभूषा में या हरियाणा की ही बोलचाल में ही जो है रंग चुकी है अभी ये। यही नहीं, हिसार के ही पास में एक गांव पड़ता है जुगलान, तकरीबन 20 किलोमीटर दूर एक गांव है। इस जुगलान गांव में जो है त्रिपुरा से बहुएं लाई हुई है, ठीक है, त्रिपुरा राज्य से। और नॉर्थ ईस्ट की ये बहुएं वहां पे जींस टॉप पहनती थी और यहाँ आके तो हरियाणा का अंदाज ही बदल गया। अब यहाँ पे काटड़ा पकड़ के घूम रही है बेचारी, ठीक है, ये भैंस मेरे को पकड़ ले ले जा, खैर जो भी बात है। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का 36वां स्थापना दिवस समारोह केंद्रीय गृह राज्य मंत्री जी किशन रेड्डी के मुख्य अतिथि के रूप में मानेसर स्थित ट्रेनिंग सेंटर में मनाया गया। एनएसजी की स्थापना कब हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिएगा एनएसजी की स्थापना कब हुई थी, ये क्वेश्चन आपका सही आंसर रहेगा 22 सितंबर 1986 को। अब आप कहेंगे सर समारोह तो अक्टूबर में मनाया जा रहा है, स्थापना सितंबर में हुई है। तो देखिएगा 15 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को एनएसजी की स्थापना के लिए अवधारणा आई थी, ठीक है, और उसके बाद में जो है इसके इसके ऊपर राष्ट्रपति की मोहर लगी थी 22 सितंबर 1986 को। तो स्थापना तो 22 सितंबर 1986 को हुई है, आंसर तो ये रहेगा, लेकिन समारोह जो है लगभग जो है अक्टूबर के महीने के अंदर मनाया जाता है। तो इस बार 36वां स्थापना समारोह मनाया गया है इसका, ठीक है, और कहां मनाया गया है? गुरुग्राम के मानेसर के अंदर। ये बात भी आप याद रखिएगा। और एनएसजी जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली के अंदर है। और इसके एजेंसी के एग्जीक्यूटिव का नाम क्या है? सुरजीत सिंह देसवाल है, ठीक है, एस एस देसवाल भी कह सकते हो। इन्होंने ही जो है इस कार्यक्रम की अध्यक्षता भी की है। और इसी मौके पे 19 वीर शहीदों को समर्पित एक शौर्य नामक किताब जो है उसका विमोचन भी किया है। और के साथ ही जो है कई सारे जवानों को पुलिस पदक और अन्य पुरस्कारों से भी सम्मानित किया है। नीट रिजल्ट में ट्राई सिटी, ट्राई सिटी का मतलब है यहाँ पे क्या है, चंडीगढ़ है, मोहाली है और पंचकुला है, ठीक है। तो ट्राई सिटी नीट आपका नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो होता है मेडिकल साइंस के अंदर, तो वहां पे ट्राई सिटी में फर्स्ट पोजीशन पर रहे, ऑल इंडिया रैंक 15वां हासिल किया। इनका नाम क्या है? इनका नाम है गुरकीरत सिंह। पहले नंबर पे ये रहे, दूसरे नंबर पे नवजोत रहे, तीसरे नंबर पे मारिया मैथ्यू रही। इनके नंबर्स भी आपको मैं बता देता हूं। देखो ट्राई सिटी के सेंट पीटर्स स्कूल के सेक्टर 37 से 12वीं कर चुके गुरकीरत सिंह ने 710 मार्क्स लेते हुए ऑल इंडिया रैंक में 15वां रैंक जो है वो हासिल किया। और ब्रिटिश स्कूल मोहाली के नवजोत सिंह ने छह सौ इक्यानवे मार्क्स लेते हुए ऑल इंडिया में दो सौ रैंक जो है वो हासिल किया। सेंट पीटर स्कूल सेक्टर 37 की मारिया मैथ्यू ने 690 मार्क्स लेते हुए दो सौ चौवन रैंक जो है वो हासिल किया। अच्छा, इसमें मजे की बात यह रही है कि शोएब आफ्ताब जो है इन्होंने टॉप किया है, 720 बटे 720 नंबर लिए इन्होंने, ओडिशा के रहने वाले हैं। ओडिशा इतिहास में इन्होंने जो है इतिहास रच दिया और हालांकि इन्होंने 100% मार्क्स तो लिए हैं, लेकिन ये पहला रैंक है कि नहीं है ये अभी नीट ने घोषणा नहीं की है। नीट के कई सारे रूल्स होते हैं उसके बाद ही पता लगता है, लेकिन 100% मार्क्स जो है इन्होंने ही लिए हैं शोएब आफ्ताब ने, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी कि आपका electronics and information technology department जो है उसके तत्वाधान में गुरुग्राम में अंतरराष्ट्रीय ई कचरा दिवस समारोह कब से कब तक आयोजित किया गया? तो गुरुग्राम के अंदर ई कचरा समारोह कब से कब तक आयोजित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है 9 से लेके और 14 अक्टूबर 2020 तक। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और क्लीन टू ग्रीन ने जिम्मेदार ई कचरा निपटाने के लिए, मतलब ई कचरा क्या होता है? ई कचरे का मतलब जैसे हमारा मोबाइल चार्जर खराब हो गया, हम उसे वैसे ही फेंक देते हैं, ऐसा नहीं हो करना चाहिए, उसको फेंकना नहीं चाहिए, उसको क्या है कि ई कचरे के अंदर जो है डालना चाहिए। बेसिकली कंपनियां भी इन्हें वापस ले लेती है, अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं, ठीक है। सर इससे बेनिफिट क्या होता है, मतलब अगर ना भी दें तो देखिएगा क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स में जो है ना सोना चांदी, आप कहोगे सर सोना होता है, बिल्कुल सिम के ऊपर जो कवरिंग होती है वो आपकी सोने की ही होती है, अब इतनी ज्यादा नहीं होती कहीं आप हराम करो की तरह सिम फोड़ तोड़ दो फोड़ दो। चांदी, तांबा, पैलेडियम, ये बहुत सारी धातुएं होती है, जैसे सीसा भी है, पारा भी है, कैडमियम, क्रोमियम, ब्रोमिनेटेड प्लास्टिक्स, ये सारी बहुत ही विषैली धातु होती है। इनकी वजह से जो है बहुत सारी प्रॉब्लम आती है, हमारी बॉडी के अंदर भी बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। मतलब धीरे धीरे सोचने समझने की क्षमता या बाल झड़ने की प्रॉब्लम, ये सारी चीजें जो है इन्हीं विषैली धातुओं की वजह से आती है। तो इनको जो है निपटान करने के लिए ये दिवस मनाया गया है, ठीक है। ये जानकारी दी किसने है? इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना जो डिपार्टमेंट है इसके वैज्ञानिक एफ डॉक्टर संदीप चटर्जी ने दी है, ठीक है। और दूसरी बात क्या है, अभी तक इन्होंने ये भी बताया कि 95% तक जो ई कचरा है उसको देश के अंदर कंट्रोल नहीं किया जा रहा, लोग वैसे ही उसे फेंक रहे हैं, ठीक है, जो कि बहुत हानिकारक भी है। हरियाणा में किन इकाइयों को मजबूती देने के लिए राज्य सरकार ने इसके निदेशालय के गठन को मंजूरी दे दी है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिएगा एमएसएमई, वैसे तो इसका फुल फॉर्म बनेगा लघु कुटीर और मध्यम, लेकिन तीनों को मिला दो तो एमएसएमई बनेगा, ठीक है। एमएसएमई का मतलब है micro small and medium enterprises. इन तीनों के लिए ही जो है, इन तीनों उद्योगों को मजबूती देने के लिए एक निदेशालय का गठन की मंजूरी दी है। क्योंकि आपको पता है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में हमारा रैंक जो है इस बार सोलहवां आया है, कभी हम तीसरे नंबर पे हुआ करते थे पिछले साल, इस बार सोलहवां आया है। तो इसकी रैंकिंग सुधारने के लिए ही जो है ये काम किया गया है। मतलब क्या है कि इन सभी उद्योगों को जो है रोजगार देना एक टाइप से, या यूं कहिएगा आप लोग इन तीनों को एक साथ जो है इकट्ठा लाके और एक स्तंभ के रूप में काम करवाना। दूसरी बात जो है इनको जरूरी टूल्स उपलब्ध करवाना, इनको जो है जहां भी जरूरी होगी ब्याज वगैरह की तो वो पैसा वगैरह वो भी देना। ये आपके एमएसएमई में आते हैं, ग्रामोद्योग आते हैं, कुटीर कुटीर उद्योग आते हैं, हथकरघा उद्योग, पावरलूम उद्योग, ये छोटे छोटे उद्योग आते हैं। इन सभी को अनेक सुविधाएं देने के लिए जो है एक निदेशालय बनाया गया है। जैसे आप इसका यूं कोरिलेट कर सकते हो, जैसे हमारे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों के ऊपर एक सीडीएस बनाया गया ना, वैसे ही एक वेलफेयर बोर्ड बने, बनेगा जो इन सभी उद्योगों को जो है वो प्रबंध करेगा, मैनेज करेगा। एमएसएमई जो है इसकी स्थापना 2007 में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। अतीश कुमार सिंह जो है इसके अध्यक्ष का नाम है, या यूं कहिएगा जॉइंट सेक्रेटरी है फिलहाल इस डिपार्टमेंट के। चलिए इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। पर आप आइए, हाल ही में महिला विकास निगम का चेयरमैन किसे बनाया गया है? बबीता फोगाट, कविता गोदारा और प्रियंका जाखड़, इनमें से कोई नहीं। अब आप इसको ना मस्करी करके सीधा आंसर देके मत भाग जाइए कि A option, B option, C option. विस्तार से बताइए और कौन कौन से टोटल चेयरमैन बने हैं उन सभी के नाम बताइए, कौन कौन सा उनको डिपार्टमेंट मिला है वो बताइए, तब तो मैं आपको जानूंगा कि आप पढ़ाई करते हो, वरना तो आप सीधे भाग के जाएंगे तो फिर देखो फायदा नहीं है।